Hello everybody, welcome to our channel it's all about pathology. So आज हम बात करेंगे आप नॉर्मल खांसी को और टीबी वाली खांसी को, मतलब ट्यूबरक्लोसिस और जिसको हम क्षय रोग के नाम से भी जानते हैं, उस खांसी को कैसे डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, कैसे अं-, अंतर कर सकते हैं, कैसे आप कंफर्म कर सकते हैं कि जो आपको खांसी है ये नॉर्मल खांसी है या फिर ये ट्यूबरक्लोसिस और टीबी वाली खांसी है। सो, इन सब के बारे में हम बात करेंगे। मैं आपको डिफरेंस बताऊंगी। आप अपने आप में ऐसे अंतर देख के पता कर सकते हैं कि आपको जो खांसी है वो किस तरीके की है, वो डेंजरस है या फिर नॉर्मल है। सो गाइज़, खांसी होना कोई बड़ी बात नहीं है, खांसी हो जाती है, पर वो एक ख़तरनाक रूप ले लेती है, हमको ये भी पता नहीं होता। तो बेसिकली बस मेरा बताने का यही इंटेंशन है कि अगर आपको खांसी हो रही है, काफ़ी दिन हो गए हैं, तो आपको चिंता करने की आवश्यकता है। आप उसके बारे में सोचिए, डॉक्टर के पास जाइए, प्रॉपर चेकअप कराइए और ट्रीटमेंट लीजिए। तो वही सबसे पहला कारण होता है ट्यूबरक्लोसिस वाली खांसी का कि आपके जो स्पुटम आता है, जो बलगम आता है, उसमें खून आने लगेगा। अगर आपकी खांसी तीन हफ्ते से ज़्यादा हो चुकी है, आप दवाइयाँ ले रहे हैं फिर भी ठीक नहीं हो रही और बलगम के साथ में ब्लड आ रहा है, खून आ रहा है, तो हो सकता है को, कि आपको जो है ट्यूबरक्लोसिस हो। उसके बाद वजन का कम होना, दिन पे दिन वजन कम हो रहा है, तो ये भी एक बड़ा लक्षण है टीबी का होने का। उसके बाद हम बात करें आपको भूख ना लगना, मतलब भूख ना लगना, वजन कम होना, ये तो बहुत बड़े लक्षण होते हैं टीबी होने की। खांसी तीन हफ्ते से ज़्यादा होगी, ऐसे लक्षण होंगे, तभी हम बात करेंगे कि आपको ट्यूबरक्लोसिस हो सकती है। उसके बाद पसीने का आना, पसीने बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं, स्पेशली रात के टाइम में, तो ऐसा होता है तो हो सकता है। उसके बाद हल्का हल्का बुखार रहता है आपको, आपको ओबेसिटी, थकान रहती है बहुत ज़्यादा जो है। अच्छा, आप कर क्या सकते हैं अगर आपको इस तरह की सिम्टम्स, लक्षण दिखाई देते हैं, तो सबसे पहले आप अपना एक्सरा कराएं जाके। एक्सरा कराएंगे आप तो एक्सरे में आपको पता लगेगा। उसके बाद आप बलगम टेस्ट करा सकते हैं, स्पुटम टेस्ट करा सकते हैं इसको, इसके ट्रीटमेंट के लिए। उसके बाद आप एक मेंटॉक्स, ये जो आप देख रहे हैं स्क्रीन पे, इस तरह का वैक्सीन लगता है, वो लगवा सकते हैं। तो इस तरह के टेस्ट करवा के आप कंफर्म कर सकते हैं। मैंने जो आपको लक्षण बताए हैं उसमें से कोई मैच कर रहा है या वो सारे मैच कर रहे हैं, तो आप तुरंत जाएं, ये सारी जांच कराएं, बलगम टेस्ट, छाती का एक्सरा या फिर मॉन्टॉक्स टेस्ट। उसके बाद बहुत सारे टेस्ट होते हैं जो आपको बाद में कराने होते हैं, लेकिन बेसिक टेस्ट जो है आप पहले यही सब टेस्ट कराएं और कंफर्म कराएं। गाइस, ये सब बस तीन हफ्ते से ज़्यादा खांसी है, आप दवाइयाँ ले रहे हैं, एंटीबायोटिक ले रहे हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, तब के बाद की सारी चीज़ें हैं। अगर ऐसा हो रहा है तो प्लीज़ आप जाके चेकअप कराएं।